नमस्कार दोस्तों, बिहार सरकार एक बार फिर से महिलाओं के लिए बिहार स्वास्थ्य समिति के तरफ से बहुत बड़ी भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अगर आप सिर्फ दसवीं पास हैं तो आशा के लगभग छः हज़ार छियानवे पदों पर बहाली निकाली गई है। अगर आप भी इस भर्ती में आवेदन के लिए इच्छुक हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आवेदन प्रक्रिया बहुत ही आसान होने वाला है। बिहार सरकार के तरफ से निकली यह भर्ती बिहार के सभी जिलों में होने वाली है। ऐसे में अगर आप बिहार के निवासी हैं तो आपके लिए बिहार सरकार बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया है। bihar asha vacancy 2022 के लिए आवेदन प्रक्रिया बहुत ही आसान होने वाला है। योग्य एवं इच्छुक महिला अंतिम तिथि 30 सितंबर से पहले आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम इस वीडियो में आपको सभी प्रकार की जानकारियाँ देंगे कि आवेदन कैसे करें, इसमें क्या योग्यता रखा गया है और इसका चयन कैसे होगा आदि सभी प्रकार की जानकारी हम देंगे। ताज़ा जानकारी के अनुसार बिहार स्वास्थ्य समिति के तरफ से बिहार आशा के पदों के लिए भर्ती के बारे में जानकारी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसके लिए बिहार सरकार ने बिहार स्वास्थ्य समिति के तरफ से बिहार के सभी जिलों को नोटिस कर दिया गया है। साथ ही साथ इस भर्ती का मार्गदर्शिका भी बिहार स्वास्थ्य समिति के तरफ से जारी कर दिया गया है, जिसमें यह जानकारी दी गई है कि यह भर्ती कैसे होगी और इसकी चयन प्रक्रिया क्या होने वाली है। अधिक जानकारी के लिए आप एक बार नोटिफिकेशन को अवश्य ही पढ़ लें। ताज़ा जानकारी के अनुसार नोटिस के माध्यम से यह जानकारी प्रदान की गई है कि bihar me asha ki bahali प्रक्रिया कब तक पूरी कर ली जाएगी, लेकिन आवेदन कब शुरू होगा इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। लेकिन आवेदन प्रक्रिया कब समाप्त होगी इसकी जानकारी दे दी गई है। सभी जिलों में आवेदन शुरू होने की अलग-अलग तारीख निर्धारित की जाएगी। इसके लिए आपको अपने ज़िले के स्वास्थ्य विभाग से संपर्क करना होगा, क्योंकि इस बहाली की अंतिम तिथि 30 सितंबर 2022 रखा गया है। इस तारीख तक फॉर्म को भर देना होगा। बिहार आशा बहाली के लिए आपका योग्यता बहुत ही कम मांगा गया है। इसमें सिर्फ मैट्रिक पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपको ज़्यादा योग्यता की ज़रूरत नहीं है। तो यह सभी के लिए अच्छा मौका है। आवेदन करने वाले आवेदक अपना आवेदन करने से पहले ध्यान देना होगा कि आप जिस भी ग्राम में रह रहे हैं सिर्फ आप उसी ग्राम में आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी दूसरे पंचायत में आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। आप जहां के निवासी हैं सिर्फ वहीं आवेदन कर सकते हैं। अगर आप किसी दूसरे पंचायत में आवेदन करते हैं तो आपका आवेदन फॉर्म को रद्द कर दिया जाएगा और आपका चयन भी नहीं किया जाएगा। bihar asha vacancy 2022 के लिए आपकी चयन आपके ग्राम मुखिया के द्वारा ही किया जाएगा। आपको बता दें कि आपका आवेदन भी मुखिया द्वारा लिया जाएगा, तो आपका चयन भी मुखिया के द्वारा ही किया जाएगा। इसमें आपका आम सभा के माध्यम से चयन का प्रक्रिया होगी। इस चयन प्रक्रिया में मुखिया के साथ साथ गांव के सभी लोग उपलब्ध होंगे, जिसमें कि चयन प्रक्रिया में कोई भी दिक्कत ना हो। यह प्रक्रिया उस प्रकार की जाएगी जिस प्रकार सेविका सहायिका के लिए चयन प्रक्रिया आम सभा के माध्यम से होता है, इस भर्ती में आप ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आपका आवेदन ग्राम पंचायत के द्वारा लिया जाएगा। उसके बाद हस्तलिखित एप्लीकेशन पत्र आपको मुखिया के पास जमा करना होगा। अगर आप दसवीं पास हैं तो आवेदन को आप ज़रूर करें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही जानकारी के लिए आप देखते रहे हमारे वीडियो को। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।